Kisan farming leader में आपका बहुत बहुत स्वागत है किसान भाइयों। आज आए हम दीपक जी के पास जो कई साल से बकरी पालन कर रहे हैं और अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। तो नमस्कार सर जी, पहले तो अपना परिचय दीजिए किसान भाइयों को।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक तोमर। मेरा जो ये फार्म है जिला मुजफ्फरनगर की तहसील खतौली में गांव वाजिदपुर खुर्द पड़ता है।
जी तो सर आप बकरी पालन कितने दिन से कर रहे हो सर आप?
हाँ, ये लगभग तीन साल से जी।
तीन साल से कर रहे हो।
हाँ जी।
तो जब आपने अपना बकरी पालन स्टार्ट किया था सर, कौन सी ब्रीड से स्टार्ट किया था सर?
हमने जो स्टार्टिंग की थी सिरोही बकरियों से।
अच्छा, सिरोही बकरी से की थी।
हाँ जी।
तो कितनी बकरी लेकर आए थे सर आप?
दस बकरी।
अरे दस बकरी से अपना फार्म स्टार्ट किया था।
हाँ जी।
तो जब आपने स्टार्ट किया था तो लगभग कितने रुपए के सर आप जानवर लेकर आए थे सर?
दो लाख रुपए के जानवर लाए थे दो।
दो लाख रुपए के जानवर लेकर आए थे।
हाँ जी, पचास हज़ार साइड में लगाए थे।
कितने रुपए लगाए थे सर आप?
पचास हज़ार रुपये साइड में।
पचास हज़ार आपने साइड में लगाए थे।
हाँ जी, छप्पर टाइप साइड था हमारा।
अच्छा अच्छा, छप्पर टाइप ने साइड ने साइड लगाए। देखिए किसान भाइयों, बहुत ही सस्ता जुगाड़ है जो हमारे नए किसान भाई है बकरी पालन करना चाहते हैं। बकरी पालन एक कम पूंजी का व्यवसाय है जो जो ज़्यादा मुनाफा देता है। तो सर पचास हज़ार रुपये आपके साइड में आए थे, तो लगभग अब आप करंट में आपके पास कितनी बकरियाँ है सर?
करंट में है हमारे पास सौ बकरियाँ।
सौ बकरियाँ है।
हाँ जी।
कौन कौन सी ब्रीड पाली हुई है सर आपने?
हमारे पास में है सिरोही, अजमेरी, तोतापरी और बीटल।
बीटल। तो सबसे जो हमारे वातावरण के अनुसार यहाँ मुजफ्फरनगर ज़िले में जैसे आपने फार्म खोला हुआ है, तो यहाँ सबसे जो बेस्ट ब्रीड जो यहाँ यहाँ की जलवायु के अनुसार कौन कौन सी ब्रीड है सर यहाँ की?
हाँ जी।
सर
देखो, जो सिरोही, अजमेरी, गुजरी तीनों ही ब्रीड है जो सरवाइव कर ले जाती हैं बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पे।
जी जी।
पर उसमें किसान को मौसम का देखना पड़ता है कि कौन से मौसम में जानवर ला रहा।
जी तो जै
सर्दी के मौसम में कभी भी किसान को जानवर नहीं लाना चाहिए और बरसात के मौसम में।
जी कौन से मौसम में किसान भाइयों को अपना बकरी पालन स्टार्ट करना चाहिए सर?
देखो, किसान को देखना चाहिए, एक तो बरसात के मौसम में नहीं करना चाहिए और एक सर्दी के मौसम में, वरना किसी भी टाइम में कर सकता है।
जी। किसी भी टाइम में कर सकता है।
हाँ जी।
तो जैसे आप कितने टाइम सर इन्हें वो डालते सर?
ये हम इन्हें दो टाइम फ़ीड डालते हैं ये।
जी जी।
एक टाइम तो इन्हें सूखा भूसा डालते हैं, दूसरे तो दोपहर के टाइम में हरा चारा।
जी। हरा हरा चारा डालते हो।
हाँ, वो खा रहे हैं उधर पशु है, हरा चारा खा रहे हैं।
जी, हरा चारा खा रहे हैं।
हाँ जी। ये हम इसे
तो जैसे आपको मैं सेट देख रहा हूँ सर ये, तो ये आपने ये रे, रेलिंग की क्या ऊंचाई लिया सर?
हाँ जी। ये तीन फुट है जी, क्योंकि एक बकरा बहुत परेशान करते थे, वो कूद जाते थे इधर।
तीन फुट है। अच्छा, कूद जाते हैं।
हाँ जी।
और जो आपने नाद ली है किसान भाइयों, देखिए दोबारा से मैं दिखा पा रहा हूँ, ये नाद लिए, नाद के क्या साइज लिया सर आपने?
ये है नौ इंची, दो दो, दो इंची आ रही, बारह इंची हो रहा है।
अच्छा अच्छा, बारह इंची की नाद ली हुई है आपने।
हाँ जी। हाँ जी।
तो दोनों साइड लिए हुए हैं देखिए किसान भाइयों, बीच में गैलरी बनाई हुई है सर ने।
हाँ जी, बीच में आने जाने के लिए जो पशु पशु परेशान न करे चारा डालने में।
जी, आराम से चारा डाल सकता है किसान भाई। दोनों तरफा नाद हुई है, इधर भी भूसा डाला हुआ है और इधर इधर भी।
तो सर बीमारी की बात की जाए, इनमें कौन कौन सी बीमारी आती है हमारे किसान भाइयों को बताइए।
देखो ईटी की होगी एक तो, एक खुरपा का मुंह पका होगी एफएमडी, यही दो बीमारी ज़्यादा खतरनाक है इनके लिए।
जी। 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 तो जैसा इसमें अफारा भी, अफारा की बीमारी भी आ जाती है, तो इन्हें इनकी रोकथाम के लिए क्या क्या करना चाहिए सर?
हाँ, एक अफारा है। रोकथाम के लिए देखो जैसे कि अफारे की समस्या होगी तो एक ब्लोटोसील दवाई आती है, बहुत बेस्ट है बकरियों के लिए।
जी।
ब्लोटोसील अफारे की है स्पेशल,
तो वो दी जाती है।
हाँ जी, वो देखना पड़ता है किसानों की पशु को कौन सी समस्या है,
जी। तो वो कितने बॉडी वेट पे कितने ग्राम दी जाती है सर?
तो वो दी जाती है जी एक बकरी को दस एम एल।
दस एम एल दी जाती है।
हाँ जी,
तो जैसे मैं देख पा रहा हूँ आपका सेट भी काफ़ी बड़ा सेट सेटअप बनाया हुआ है। तो कितनी कैपेसिटी का सर सेट सेट है आपका?
डेढ़ सौ जानवर होगा।
डेढ़ सौ जानवरों का सेट है।
हाँ जी,
और ये वाली मैं नस्ल ब्रीड की बात कर रहा हूँ सर, ये कौन सी ब्रीड पाली हुई है सर आपने?
सही, ये कोटा करौली है, राजस्थान की देसी ब्रीड है वहाँ की।
कोटा करौली। जी अच्छा, देसी ब्रीड मानी जाती है।
हाँ जी, बहुत ही मजबूत ब्रीड है ये हमारे, ये समझो कि हमारी यहाँ में बहुत अच्छा सर्वाइव कर रही है ये वाली बकरी।
और ये ब्रीड जी, और इसके कान भी काफ़ी लंबे हैं सर।
हाँ जी, कान की लेंथ बहुत अच्छी है इसकी।
और ये ये कौन सी ब्रीड है सर ये?
ये तोतापरी,
तोतापरी की कैसे पहचान करें, जो प्योर नस्ल है इसकी कैसे पहचान होती है सर?
तोतापरी में सर देखो एक तो इसकी कलर की ये आधा छपा हुआ है, क्रॉस में होता है तोतापरी।
जी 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 जी।
ये सिरोही का और अजिम इसका क्या कह रहे हैं जमुनापारी का क्रॉस है तोतापरी।
जी जी।
दो बकरियों के मिक्स हो गया ये तोतापरी तैयार हुआ है। ये भी आठ महीने का बच्चा है।
जी जी जी। और महीने का बच्चा है।
हाँ जी,
लगभग कितना वेट होगा सर इसमें?
इसमें पैंतालीस किलो। इसकी नाक होती है तोते की तरह, यहाँ से उठी हुई।
पैंतालीस किलो। अच्छा, नाक तोते की तरह होती है, मुंह सेब तोते की तरह बना हुआ है इसका।
हाँ जी, हाँ जी,
तो सर जैसे हमारा कोई नया किसान है, हैं?
ये गुजरी का है बच्चा, ये होता है ये गुजरी नस्ल का बच्चा।
अच्छा, एक गुजरी नस्ल का बच्चा है।
हाँ ये गुजरी है। इसका गुजरी की जो पहचान होती है आगे से वाइट फेस होता है, पीछे से चॉकलेटी।
अच्छा, वाइट फेस, पीछे चॉकलेटी।
हाँ जी, ये बच्चा है।
तो सर जैसे कोई नया किसान है, कितने बकरियों से अपना फार्म स्टार्ट करे सर?
दस जानवरों से, दस बकरियों से।
दस जानवरों से। सर एक बकरी का एक दिन का खर्चा बताइए हमारे किसान भाइयों को।
सर देखो अब जरा थोड़ा महंगाई का टाइम है तो कम से कम एक बकरी की कॉस्ट आ रही है पच्चीस से तीस रुपये
पच्चीस से तीस रुपये। यदि घर का चारा है तो।
पर डे। हाँ जी, घर के चारे में थोड़ी कम कॉस्ट आती है।
और इसमें भूसे की, सूखे भूसे की बात की जाए तो क्या क्या इन्हें खिलाया जा सकता है सर?
भूसे में डाल के जैसे कि जई ये होगी, जौ, मक्का, बाजरा और तुम्हारी चने की चूरी भूसे में डाल के खवाई जाती है आसानी से।
जी। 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 तो कितने टाइम सर फील्ड डालना चाहिए इन्हें?
एक टाइम डालते हैं फिर तो मॉर्निंग में, फिर तो हरा चारा चलता है शाम के टाइम।
हरा चारा चलता है को। और किन किन बातों का सर ध्यान रखना चाहिए?
सर सबसे अच्छे ज़्यादा तो साफ सफाई का ध्यान रखना पड़ता है पशु में।
जी, साफ सफाई का ध्यान रखना।
हाँ जी, कि दो टाइम सुबह और शाम को।
तो कितने टाइम आप सफाई करवाते हो सर? सुबह और शाम।
हाँ जी, एक दिन में हफ्ते में एक बार कली डलवाते हैं सारे में, चूरना डालते हैं।
जी अच्छा, चूना लग जी।
हाँ जी, हफ्ते में।
तो देखिए किसान भाइयों, जो हमारा कोई नया किसान है bakri palan करना चाहता है तो बकरी दस बकरियों से अपना फार्म स्टार्ट कर सके, एक अच्छा मुनाफा कमा सकता है। दस बकरियों में सर लगभग कमाई की बात की जाए तो एक साल में कितने रुपए का इनकम हो सकती है सर?
लगभग ढाई लाख रुपए की, दो से ढाई लाख रुपए की।
ढाई लाख रुपए दस बकरी, यदि सही तरीके से मैनेजमेंट किया जाए।
किसान हाँ जी, जो किसान के पशु मतलब कि हानि ना हो किसान को।
जी, यदि कोई नया किसान है सर, वो कहाँ से ट्रेनिंग ले, किन किन चीज़ों का सर ध्यान रखे सर वो?
सर देखो, किसी भाई को ज़्यादा ही ट्रेनिंग लेनी है तो मथुरा से ले सकता है सी I R G से, वरना जैसे ना किसी ने पहले ही पाले हुए हैं उसे थोड़ी मोटी दवाई हम भी बता देते हैं।
जी। अच्छा, आप भी बता देते हो।
हाँ जी।
तो आपके पास तो बकरी अवेलेबल हो जाती है ना सर?
हाँ जी, बकरी अवेलेबल होती हैं।
जी।
फार्म के लिए भी बहुत बकरी अवेलेबल है हमारे पास में, ब्रीडर भी है, बकरी भी है।
जी, ठीक है। तो धन्यवाद सर जी, आपने हमारे किसान भाइयों को इतनी जानकारी दी।
नमस्कार जी।